आज हम हरी मिर्च का बहुत ही टेस्टी चटपटा अचार बनाकर तैयार करेंगे, जिसे आप मैक्सिमम 10-15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हो और आप इसे पूरी, पराठा, छोले भटूरे किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। हरी मिर्च का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम पतले छिलके वाली हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को पहले अच्छे से धो लिया है, सूखे कपड़े से पोंछ लिया है और फिर मैंने पंखे के नीचे सुखा दिया था आधा घंटा के लिए, जिससे हरी मिर्च पर एक बूंद भी पानी ना रहे, एकदम सूखी होनी चाहिए। अब हम हरी मिर्च के ऊपर का डंठल हटाकर इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो आपको जैसे काटना हो आप उसे छोटे या बड़े टुकड़ों में काट सकते हो। हरी मिर्च बनाने के लिए आप जो भी बर्तन, चाकू इस्तेमाल करें वो एकदम सूखे होने चाहिए, जिससे अचार में बिल्कुल पानी ना लगे। हरी मिर्च को हमने काट कर तैयार कर लिया है। अब हम एक चलनी में हरी मिर्च निकालेंगे और जितना हो सके इसके एक्स्ट्रा बीज हम निकाल देंगे, बाकी इसी में रहने देंगे। अब हम वापस से हरी मिर्च को बाउल में निकाल लेते हैं और मसाले देख लेते हैं। मसालों में हमने यहाँ 3 टेबलस्पून राई की दाल ली है। इससे अचार बहुत ही बढ़िया लगता है देखने में और खाने में। आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर ये मिल जाएगी, ना मिले तो पीली वाली सरसों भी इस्तेमाल कर सकते हो, काली वाली सरसों का इस्तेमाल मत कीजिएगा। यहाँ हमने 4 टेबलस्पून सौंफ ली है, साथ ही आधा छोटा चम्मच Kalonji और आधा छोटा चम्मच Methi Dana लिया है। यदि आपको Methi Dana का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता है तो आप इसे स्किप कर सकते हो, पर 250 ग्राम मिर्ची के लिए Methi Dana और Kalonji आधा आधा छोटा चम्मच ही लीजिएगा। पहले हम मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे। तो हम सबसे पहले सौंफ और मेथी को एक साथ ड्राई रोस्ट करेंगे 2-3 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर, जिससे इनमें जो नमी है वो निकल जाएगी। क्योंकि हमें इन्हें दरदरा पीसना है तो इन्हें साथ में हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो ये ड्राई रोस्ट हो चुकी है। अब हमें ठंडा करके इन्हें दरदरा पीस लेना है। अब हम उसी कढ़ाई में राई की दाल और Kalonji को भी सेक लेते हैं। इन्हें भी 2-3 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर सेक लीजिए, पर हमें इन्हें पीसना नहीं है। तो ये लीजिए, राई की दाल और Kalonji को भी हमने सेक लिया है। इन्हें भी एक अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए, हमने सौंफ और मेथी को तो दरदरा सा पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम एक बाउल में सारे मसाले एक साथ डाल देते हैं। तो ये राई की दाल, Kalonji, सौंफ, मेथी और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। ये तीखा नहीं होता है इसलिए मैंने 1 टेबल स्पून डाला है, पर अचार की रंगत अच्छी आएगी। आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक और मैं यहाँ 1.5 टेबल स्पून नमक डाल रही हूँ। मैंने 3 बार आधा टेबल स्पून इसमें डाला है।
अच्छे से सारे मसालों को पहले मिक्स कर लेंगे और अब हम मसाले को एक बार टेस्ट करके देख लेंगे। यदि हमें इसमें नमक कम लगेगा तो और डाल देंगे, क्योंकि जो अचार वगैरह होते हैं उसमें नमक हल्का सा तेज ही रहता है। मैंने टेस्ट किया था, नमक मुझे कम लगा, मैं इसमें आधा टेबल स्पून नमक और डाल देती हूँ। तो टोटली मैंने दो टेबल स्पून नमक और आधा छोटा चम्मच काला नमक का इस्तेमाल किया है। अच्छे से सबको मिक्स कर देंगे। एक साइड में मैंने 100 ग्राम सरसों के तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। तो हम तेल को अच्छे से धुआं उठने तक पहले गरम करेंगे। ये देखिए धुआं आने लगा है तो गैस की आंच को बंद कर दीजिए और इसे हल्का सा ठंडा कर लीजिए। तब तक हम मसालों को मिर्ची में मिला देते हैं। थोड़ा थोड़ा मसाला डालते जाइए और इसे मिक्स करते जाइए। ये सारा मसाला ही मिर्ची में लग जाएगा। मैंने सारा मसाला डाल दिया है और इधर हमारा तेल भी हल्का गर्म है। तो हल्के गर्म तेल में हम एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डालेंगे और इसे मिक्स करके हम मसालों के ऊपर ये तेल डाल देंगे। और बस अब हमें सारे मसालों को मिर्ची के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तेल की वजह से मसाले अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो ये देखिए हमने मसालों को मिक्स कर लिया है और अब हमने यहाँ दो बड़े नींबू लिए हैं, इनका रस निकाल लेते हैं। आप इसकी जगह डेढ़ टेबल स्पून विनेगर भी ले सकते हो। तो मैंने दो नींबू का रस इसमें डाल दिया है। नींबू का रस डालने से अचार की सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। नींबू के रस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हमारा चटपटा अचार बनकर तैयार है। लेकिन मैं इसमें दो टेबलस्पून सरसों का तेल और डाल रही हूँ। मैंने तेल को अच्छे से धुआं आने तक गर्म करके फिर ठंडा करके इसमें डाल दिया है। इस वक्त आप तेल डालना बिल्कुल स्किप कर सकते हो, केवल 100 ग्राम तेल ही डाल सकते हो 250 ग्राम हरी मिर्च के लिए। पर तेल डालने से अचार थोड़ा लंबे समय तक चलता है। तो आपके घर में यदि धूप आए तो एक दिन के लिए इस अचार को धूप दिखा दीजिए, वरना इसे डायरेक्ट बरनी में डाल दीजिए। जिस भी बरनी में डाले बरनी एकदम सूखी होनी चाहिए। जब भी अचार ले चम्मच एकदम सूखा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। अचार हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। ये तीन चार महीने तक आराम से चलेगा। यदि आप इसे साल भर के लिए चलाना चाहते हैं तो आप इसमें और सरसों का तेल गरम करके फिर ठंडा करके डाल दीजिए। मिर्ची जब तेल में डूबी रहेगी अच्छे से तो वो ख़राब नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।